दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक बड़े अपडेट की, Rajasthan के संविदा कर्मियों से जुड़ी इस वक्त की बड़ी जानकारी लेकर के आया हूं आप लोगों के लिए। तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। तो दोस्तों आज का ये बड़ा अपडेट फर्स्ट इंडिया न्यूज़ की जानकारी आपकी मोबाइल स्क्रीन पर ये रही। देखिए दोस्तों यहाँ पर देखिए पीसीसी में बोले शिक्षा मंत्री बीडी कल्ला। तो यहाँ पर देख सकते हैं पीसीसी यानी कि प्रदेश कांग्रेस कमेटी का जो कार्यालय है पीसीसी जिसको कहा जाता है, उसमें शिक्षा मंत्री हैं जो बीडी कल्ला हैं, इन्होंने बयान दिया है संविदा कर्मियों को नियमित कर, करने के सवाल पर क्या कहा ये सुन लीजिए। आज कैबिनेट में भी संविदा कर्मियों का टॉपिक पहले भी मुख्य सचिव के यहाँ से निकला था सर्कुलर। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों की जानकारी के लिए मैं बता दूं, आज गहलोत कैबिनेट की बैठक होनी है जिसमें काफ़ी सारे मुद्दे शामिल हैं, अलग-अलग प्रकरण उसमें शामिल हैं जिन पर संभवतः आज मोहर लग जाएगी, यानी कि उनका अनुमोदन हो जाएगा मुख्यमंत्री गहलोत की तरफ से। तो आज जो कैबिनेट का जो बैठक है उसमें भी संविदा कर्मियों का एक टॉपिक है, कॉन्ट्रैक्ट सर्विस रूल्स के अकॉर्डिंग उनका टॉपिक रखा गया है, उस पर भी फैसला लिया जाना है। और देखिए दोस्तों यहाँ पर पूरी जानकारी ये रही, देख सकते हैं आप लोग। संविदा कर्मियों को नियमित करने के सवाल पर बोले कल्ला, आज कैबिनेट में भी संविदा कर्मियों का टॉपिक पहले भी मुख्य सचिव के यहाँ से निकला था सर्कुलर, संबंधित विभाग में 30 प्रतिशत बोनस अंक देने का सर्कुलर। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए संबंधित जो भी डिपार्टमेंट्स हैं जो संविदा कर्मियों के रिगार्डिंग है उसमें 30% बोनस यहाँ पर दिए जाते हैं। माननीय सुप्रीम कोर्ट का भी फैसला था, तो 30% अंक यहाँ पर दिए जाते हैं। कोई भी जो तमाम जो भर्तियाँ आती हैं, चाहे मेडिकल विभाग की ले लीजिए चाहे अन्य डिपार्टमेंट्स की ले लीजिए, तो 30% बोनस अंक देने का सर्कुलर सरकार तीसरी वर्षगांठ पर दे सकती है संविदा कर्मियों को तोहफा। मेन लाइन तो यहाँ पर ये पकड़ के लीजिएगा दोस्तों। बीडी कल्ला हैं संविदा कर्मियों के लिए बनाई गई कमेटी के संयोजक, आज से शुरू पीसीसी में शुरू हो गई जन सुनवाई। तो यहाँ पर देखिए सरकार तीसरी वर्षगांठ पर यानी कि थर्ड वर्षगांठ जो 18 दिसंबर की है शायद, उसी को ये तोहफा दिया जा सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं संविदा कर्मियों के रिगार्डिंग वैसे सरकारें संजीदा नहीं है, चाहे बीजेपी को ले लीजिए चाहे कांग्रेस को ले लीजिए, इन महानुभावों को भी एक साल तीन साल हो गए हैं अपने जो चुनावी वादे थे, चुनावी जो घोषणा पत्र था कांग्रेस का, उसमें भी ये चीज़ें कही गई थी कि संविदा कर्मियों को नियमित किया जाएगा, लेकिन तीन साल से टालम टोल की जा रही है। इस बार ये कहा जा रहा है कि तीसरी वर्षगांठ पर सरकार यहाँ पर संविदा कर्मियों को तोहफा दे सकती है। तोहफा तो क्या है दोस्तों, एक तरीके से नौकरी को रेगुलर किया जा सकता है जो कॉन्ट्रैक्ट के रूप में है उसके। अब यहाँ पर देखिए एक और बात ये है, बी डी कल्ला के यहाँ कह रहे हैं कि तीस प्रतिशत बोनस अंक, तो भाई साहब काफ़ी समय से तीस प्रतिशत बोनस अंक दिए जा रहे हैं, कोई नई बात नहीं है ये। तो सबसे जो ज़रूरी बात है, जो संविदा कर्मी लगे हैं, काफ़ी डिपार्टमेंट्स हैं जिनमें एक तरीके से गहलोत सरकार में संविदा कर्मियों का बहुत सारी पोस्ट निकाली जाती हैं, संविदा पर रख दिया जाता है। बीजेपी भी कम नहीं इस मामले में, उन्होंने भी काफ़ी सारे संविदा कर्मी लगाए थे अपने कार्यकाल में। तो सभी सरकार एक जैसी हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आज की जो गहलोत कैबिनेट की बैठक है उसमें संविदा कर्मियों को रिगार्डिंग कुछ अच्छा निकल करके आए, जैसा कि बी डी कल्ला साहब कह रहे हैं कि तीसरी वर्षगांठ पर तोहफा दिया जा सकता है। फर्स्ट इंडिया न्यूज़ की जानकारी थी। जो भी अपडेट होगा आपसे साझा जरूर किया जाएगा। और हाँ, इतना क्लियर है दोस्तों, आज संविदा कर्मियों का टॉपिक जरूर शामिल है जो गहलोत कैबिनेट की बैठक होनी है। उस कैबिनेट में क्या कुछ फैसले होंगे, क्या कुछ अपडेट होगा, सबसे पहले बता दिया जाएगा। इसलिए चैनल को अब लोग जुड़े रहें, टेलीग्राम पर फॉलो कर लीजिए। धन्यवाद आप लोगों का। जय हिंद, जय भारत।